हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। आज आपको दिखाने वाला हूँ गांव में एक बहुत पुराना घर। वैसे मैक्सिमम घर तो कंस्ट्रक्शन के कारण, आज जैसे नई नई आधुनिकता के कारण लोग नए नए घर बना रहे हैं। आज आपको दिखाऊंगा कि पुराने लोग कैसे रहते थे, किन घरों में रहते थे, वो आज आपको दिखाने वाला हूँ मैं। किसी किसी वक्त मेन रास्ता हुआ करता था गांव के आने का।
एक दो
अब देख सकते हैं आप, अब तो यहाँ आना जाना भी बंद हो गया है, ना लोग यहाँ से ज़्यादा आते हैं, ना यहाँ जाना उतना ज़्यादा नहीं। यह है एक दो घर आपको दिख रहा होगा, ये वाला और ये वाला सामने। तो अभी ये वाला दिखाऊंगा मैं अभी आपको अंदर से। ये है बहुत पुराने घर है, बाकी तो पुराना घर नहीं बचा हुआ गांव में। ये दिखाता हूँ आपको कि कैसे लोग पुराने इसमें रहते बहुत कम जगह होती थी और पूरी फैमिली एक घर के अंदर रहती थी, पूरा कैसे होता था।
थे।
चलो अंदर चलते हैं घर की ओर। अच्छा ये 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 देख सकते हैं आप, ये तो अभी निकाल दिया है वैसे, अब अब तो यहाँ भी नहीं रहता है। पहले पहले पूरी फैमिली यहीं रहती थी। अंदर अंदर से आपको दिखाते एक बार, कैमरा मैन अंदर आ जाए अपने। एक बार देखो आप कितना सा है, ये बहुत बड़ा भी नहीं है, मतलब पूरी फैमिली पहले यहीं रहती थी और इतना सा घर है, ज़्यादा हाइट भी नहीं है इसकी, देख सकते हैं आप पूरा इतना ज़्यादा, मतलब मेरी हाइट मेरा हाथ पूरा आ जाता है ऊपर तक। और आगे सामान देने के लिए कैमरा मैन से चाहूँगा थोड़ा आगे दिखाएं इन लोगों को। ये पहले शायद सामान वगैरह रखने के लिए था, बहुत बहुत कम जगह है। और इस साइड भी इस साइड भी सेम है बना हुआ। बाकी रोशनी वगैरह के लिए खिड़कियाँ होती थी, देख सकते हैं आप कैसे। और बहुत कमी इस साइड। ये ये शायद अनाज अनाज वगैरह नहीं होता है शायद, हाँ यहाँ शायद अनाज वगैरह रखते थे I think, बाकी इतना पता नहीं है। और ये खिड़कियाँ वगैरह पूरा पहले पूरी इतना सा देख सकते हैं आप, ज़्यादा बड़ा नहीं है स्पेस। ये देख सकते हैं आप, शायद यहाँ सामान वगैरह रखते थे I think, ये अलमारी वगैरह होती थी। और पूरा वैसे लकड़ी का है नीचे तक, तो ऊपर को अब तो पानी वगैरह लगता है इसमें, बट पहले यहाँ रहता नहीं, अब कोई भी नहीं वैसे। और बहुत बहुत कम स्पेस है और पूरी फैमिली यहीं रहती थी। एक ही कमरा है, जस्ट एक ही कमरा है पूरा। रसोई वगैरह बाहर को होती थी शायद। और लाइट है, हाँ। और दरवाज़ा देख सकते हैं आप, दरवाज़ा मतलब दरवाज़ा देख सकते हैं बैठ के आना। अगर मैं बैठ रहा हूँ इस टाइम तो बैठ के भी मेरी हाइट भी बिल्कुल ऊपर लगती है। बैठ के लोग अंदर आते थे पहले, और शायद इसलिए होता है क्योंकि पहले बर्फ़बारी भी बहुत ज़्यादा होती थी उसके वजह से। और बाकी रीज़न हम पूछ पूछेंगे अभी लोगों से जो पुराने लोग हैं कि कैसा क्यों ऐसा होता था, थोड़ा उनसे भी बताएंगे आपको बाकी, ठीक है। चलो बाहर की ओर।
ये रास्ता देख लो आप। और ये घर के नीचे होता था, जैसे आपको अभी दिखाए गए। गाय गाय वगैरह रहती थी, नीचे गाय जा, गाय वगैरह रहती थी और ऊपर लोग रहते थे। आपको दिख रहा है एक घर ये है सामने, इसका भी अब यूज़ नहीं है तो अंदर से बिल्कुल ख़राब हो गया है। तो अभी दिखाए गए आपको दिखा जा सेम सेम ऐसा ही पत्थर का है हमारा गांव। आपको हर एक रास्ता बिल्कुल पक्का पत्थर का बना हुआ दिखेगा, कहीं भी बिल्कुल मिट्टी और कीचड़ वगैरह नहीं मिलेगा आपको पूरे गांव में। देख सकते हैं बहुत छोटे छोटे होते थे पहले, अब तो जैसे बड़े बड़े दरवाजे।
छोटे छोटे बनाते इसका था ये कि भाई नाते रहो और हमारा गर्मी के तब ये रो थे का मौसम थे तो तब जो भीतर से रो थे तो पीछे पाछे उधर
क्या रीज़न था इसका? हाँ मतलब पहले हीटर वगैरह कुछ नहीं था, मतलब ताकि गर, गर्म रह सके माहौल।
कुछ नहीं बहुत
और घर होते थे बहुत छोटे छोटे होते थे बने हुए।
छोटे कुमरे वो थे भाई ये तो।